अरविन के जिरिवाद और उनकी पार्टी ने सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल उठाए थे और अब जिस आतिशी मरलेना को दिल्ली का नया सीम बनाने का फैसला किया गया है उनका पूरा परिवार आतंकवादियों का समर्थक है आतिशी के माता फिता दोनों ने अफजल गुरू को बचाने के लिए राष्ट्रपती के पास दया या चिकायन लिखी और हर संभव प्रयास किया कि उसे फांसी की सजा न हो सके आतंकी समर्थक नकसली सोच के बीच पली बढ़ी आतिशी मर्लेना को सीम बनाया जाने की खबर से सिर्फ आम आदमी पार्टी में ही नहीं बलकि दिल्ली की सियासत में खलबली मच गई है अलाकि आतिशी मर्लेना डमी सीम बनेंगी और उनके सीम बनने से पहले ही उनका एकस्पायरी डेट तै किया जा चुका है आतिशी पर उनकी ही पार्टी की राजिसरभास संसद स्वाती मालिवाल ने बड़ा आरोप लगाया है स्वाती मालिवाल ने कहा कि आतिशी के माता पिता ने आतंकवादी अफजल गुरू को फांसी से बचाने के लिए लड़ाई लड़ी केजरिवाल के आवास में 13 मई को खुद पर हमले का रोप लगाने के बाद बागी बन चुकी मालिवाल ने इसे देश की सुरक्षा से भी जोड़ा और कहा कि आज का दिन दिल्ली के लिए दुखत है आज दिली के मुखमंतरी एक ऐसी महिला को बनाया जा रहा है जिनके परिवार ने आतंक वादी अफजल गुरु को फांसी से बचाने की लंबी लडाई लड़ी। दिली के लिए आज का दिन बहुत दुखद है। तो उन्हें राजिसभापत से स्तीफा दे देना चाहिए। आतिशी के माता पिता दोनों दिली इनवर्सिटी में प्रफेसर रह चुके हैं। आतिशी के पिता का नाम विजय सिंग और मा का नाम त्रिप्ता सिंग है। आतिशी पहले पूरा नाम आतिशी मरलेना लिखती थी, मातापिताक, कालमाक्स और लेनिन से प्रभावित थी, इसी के चलते दोनों ने अपनी बेटी के नाम के आगे मरलेना जोड दिया था